हेलो डीसी फैंस तो और इंट्रस्टिंग अपडेट्स निकल के आ रही हैं डीसी एक्स्टेंडेड उनिवर्स से रिलेटेड हम जानते हैं ब्लू बीटल मुवी जो एक HBO Max एक्स्क्लूजिव मुवी होने वाली थी लेकिन वार्णर ब्रदर्स ने आज ये अनॉस्मेंट किया है कि ब्लू बीटल मुवी को एक फुल फलेज़्ड थियटर रिलीज मिलेगी जी हां गाइज वार्णर ब्रदर्स ने आज एनॉसमेंट किया है कि अगस्त 2023 को ब्लू बीटल मुवी थियटर पे रिलीज होगी जब इस मुवी का एनॉसमेंट हुआ था तब ही मैंने बहुत पेंडमिक चलेगा और उस वक्त Warner Brothers ने अपनी स्ट्रीमिंग एप HBO Max भी कहें तो लांच की थी तो HBO Max एक्स्क्लूजिव कंटेंट के थूँ वो सब्सक्राइबर गेन करना चाहते थे HBO Max पे लेकिन अब हम देखरें पेंडमिक धीरे धीरे शान पढ़ रहा है और बड़े बड़े हॉलिवूड प्रोजेक्ट से रिलीज भी होने लगे हैं तो Warner Brothers ने ये स्ट्रेडिजी अपनाई है कि वो Blue Beetle को थेटर में रिलीज करेंगे तो मेरे ख्याल से ये काफी अच्छा डिसिजन है और गाइस अभी भी मैं एक चीज़ बताऊंगा कि बैट गर्ल मुवी को भी थेटर पे रिलीज होना चाहिए उसमें भी पोटेंशल है बॉक्स आफिस पे अच्छा करने का ब्लू बीटल को आप जानता ही होंगे ये एक लैटिन अमेरिका सुपर हीरो है जिससे कहें तो एक एलियन आर्मर मिल जाता है जिससे वो सुपर हीरो पावर्ज वो गेन कर लेता है और कई सारे वीडियो गेम फ्रेंचाइसे में भी अपिर हुआ है और अनिमेटड शोज में भी अपिर हुआ है और इसका जो लीड डॉल कर रहे है वो कोबरा काई के एक्टर जोलो मैरियो डॉणा कर रहे है और इसे डारेट कर रहे हैं मैनूल सोटो तो मैं बहुत ज़दा excited हूँ इस movie को लेके और जितने ज़दा DC projects हो उतना ज़दा better है तो अगल 2023 की release date काफी अच्छी release date है I don't think कि अभी तक कोई बहुत बड़ा project announce हुए है 2023 के लिए तो इस movie के announcement date के बाद हमें दो बड़े projects मिल रहे हैं 2023 में अभी तक वो है Shazam 2 Fury of Gods और दूसरा है Blue Beetle तो guys क्या आप excited है Blue Beetle movie clear please comment section में ज़रूर बताइए और DC fan है तो मेरे channel को subscribe करिए